संबीधान को गलत बैख्या गरी नेकपाई एमाले नेतरित्त को सरकार लाई विस्थापित गर रहा नेपाली कांगर्स का सभापती सर्भाद देवभा को नेतरित्त माल पांच दलिय गठबंदन को सरकार बने को उनान असी असार उनान तीस गते एक बरसा गठबंदन ले जारी गर को निवनतम साजा कार कम संगीय समसद मा प्रदान मंतर ले गरन वायको समभधान सरकार दरा प्रस्तुत निती कार कम तर बिनियोजित बिनियोजन बजेट तर तेसको कारनें लाई है दा यो सरकार ले गएको एक बरसा समय को बरबादी मातर गर को देखेंच, संबिधान को तराच्यार कारनें, लोगत अंतर को सुद्धरी करन, संगीय प्रदाली को सुद्धरी करन, जनाजिबिका को सवाल रतराष्टियता को तराच्या, अंतराष्टिय संबंदा को सुधार, सुशासन कायम गरने खरा, प्रस्ताचार नियंतर गरने जा सवाल माता सरकार ले छेव टुपपो नहीं फ्यला पारन शक्रेर को छाई ना नेकपाय एमाले को स्वास्ते तथा जन्षंग्या बिवाग मारफत सरवाद देवा नेतरत्तो को सरकार को गय को एक बर्ष को स्वास्ते शेतर को मुल्यांकन लाई यहारू संचार कर्मी मित्तवर मारफत आम जन समुदाय समख्या प्रस्तुदगर का चों यो मुल्यांकन प्रमुख प्रतिपची दल का हैस्यत ले सरकार प्रतिको नेकपाय एमाले को निगरानी र खबरदारी पनी हो नमर एक, कोबिट उन्नाइस को महामारी लाई नियंतन गरनका लागी 26 संगठनले नेपाल लगायत का देशर लाई सन 2022 जुन महिना को अंतिम अथवा असार फंदर गते सम्म कूल जनसंख्या को 70% लाई कोबिट ब्रत्र को खब लगाउनु परने बनी दियेको लक्षा स्वास्ते तथा जनसंख्या मंतराले को कमजोर व्यवस्थापन और कमजोर नेतर्तो का कारण प्राप्त खब उन्धा हो देई पनी पुरावन सकेको छैना बरु पुर्व अर्तिकेपियोली नेतर्तो को सरकार को पालामा वहेका सम्जोता बमजीम प्राप्त वहेका करीब 5 करण असी लाख खब को समुचित व्यवस्थापन मातर गरीको वहेपनी दू मातरा खब सबै नेपालीले अईले समन पाउने थिये तर कमजोर व्यवस्थापन रा नेतर्तो का कारण 10 लाख मातरा बड़ी खब मिती सकीयर फालीयेको तीतो सत्य हमरा सामुछ पछिल्लो सुचना अन्सार मंतरा लाएले थब 20 लाख डोज खब मिती सकीयर फालनेतर यारी मा लाएको हमिले सुचना पाएका सम प्रदान मंतरी सरवाद देव बाले आपनों सरकार को प्राथमिकता खब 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 रखब अरहेको र अठथतर चरितर मसांता समन सत्प्रति सत्खब लगाउने बनी गरेको गोशना आवादारी गोफ मा परिनद बाएको सुचना